क्या मैं ड्रामा कर रहा हूँ? बॉलिवुड में कभी कोई ऐसा नहीं बोलता है अगर आप सब अपनी यादे ताजा करना चाहते हैं तो बहुत से अक्टर्स के जगडे और और अर्गुबेंट्स आपके जहन में आएंगे दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको अगलियस फाइट्स बिट्विन बॉलिवुड सेलेबिरिटीस के बारे में बताने वाले हैं तो आप सब इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना नमबर एक पर है ईशा देवल और अमरिता राओ इशा देवल ने अपनी फिल्म प्यारे मोहन के सेट पर अमरिता राओ को थपड मारा था सुत्रों के मताबिख दोनों एक दूसरे से पहले से ही नफरत करते थे और इशा अपने कोस्टार अमरिता पर गुस्षा हो गई और लड़ाई करने लगी रिपोर्ट्स के मताबिख अमरिता राओ ने फिल्म सेट पर ईशा को कुछ कहा था और इसकी वज़े से ईशा देवल ने उनको थपड मार दिया दोस्तों शारू खान और सल्मान खान की अब सुलजाई हुई दुश्मन ही कभी छुपी नहीं थी उनकी टकराल सबके सामने खुली हुई थी बॉलिवुट के करन अरजुन पहले बहुत अच्छे दोस्त थे लेकिन एक छोटी सी बात के बाद दुश्मन बन गए थे 2008 में कटरिना कैफ की बर्ते पार्टी पर दोनों के बीच एक जगड़ा हुआ और जल्द ही ये जगड़ा फिजिकल फाइट में बदल गया इसके बाद कुछ वक्त तक दोनों स्टार्स एक दुसरे से बात तक नहीं करते थे लेकिन अब दोनों फिर से मिल गए हैं और एक दुसरे के फिल्म में भी काम किया है कंगना और दिलजीत के बीच हाली में हुए जगड़ा अब तक सब के दिमाख में ताजा है इन दोनों का टकरार तब शुरू हुआ जब कंगना ने किसन अंदोलन के दोरान एक बुडिया के बारे में टुईट किया था कंगना के टुईट का जवाब देते हुए दिलजीत ने उन्हें बुजरू को का सम्मान करना सिखाया साल 2020 के सबसे बड़े ट्विटर जगड़े में दोनों ने सोशल मीडिया पर लड़ाई की और अभी दोनों एक दूसरे से बात तक नहीं करते हैं सल्मान खान और अरजीत सिंग के बीच का बुरा जगड़ा साल 2014 के आवार्ट फंक्शन के दौरान हुआ था सल्मान खान इवेंट होस्ट कर रहे थे तब अरजीत सिंग स्टेज पर आवार्ट लेने आए सिंगर बहुती ज्यादा वियस थे क्यूंकि वो म्यूजिक कंपोजर फृतम चक्रोबर्ती के लिए एक गाने को एडिट कर रहे थे अरजीत सिंग कैजूल्स और चपल पहने हुए थे जब सल्मान ने उनका मजाख उड़ाया और कहा कि तू है विनर अरजीत सिंग चुप नहीं बैठे और एक्टर को मूँ तोड़ जवाब दे दिया आप लोगों ने सुला दिया सल्मान के इगो पर इस जवाब ने बुरा असर दाला और एक्टर ने कई बार सिंगर पर गुस्सा निकाला दोनों एक दूसरे से बात तक नहीं करते अशरा राय बच्चन और सोनम कपूर अशरा राय और सोनम कपूर के बीच का एक और कैट फाइट हुआ था जब अंटी शब्द पहला गया था तो अशरा को बहुत बुरा लगा ये शब्द गलत जगे पर गलत समय पर बोला गया था सोनम कपूर ने अक्टरस को अंटी कहा था जो बहुत बड़ी गलती थी इसके बाद अशरा राय ने कैनन्स के रेट कार्पेट पर सोनम कपूर के साथ चलने से मना कर दिया इस जगडे की खबर बाहर पहल गई और सब को पता चल गया तो दोस्तो ये थे बॉलिवूड अक्टर्स और उनके हुए बीच के कुछ जगडे दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो दिल से इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना